हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil Teacher में। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास वीडियो होने वाली है। यदि आप D triple S B में पी आर टी या फिर टी जी टी पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं या फिर इस परीक्षा के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं, आज की इस वीडियो में मैं डिटेल में डिस्कस करूंगी कि यदि आप D triple S B में पी आर टी के लिए यहाँ पे तैयारी करना चाहते हैं तो आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए, यदि आप टी जी टी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अलग अलग विषयों के लिए क्या क्या योग्यता आपकी बताई गई है। देखिए, अगर आप यहाँ पे रिक्रूटमेंट रूल को पढ़ते हैं अलग अलग विषय के लिए तो आप काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और आपको लगता है कि आप यहाँ पे एलिजिबल है ही नहीं। तो देखिए, इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा अगर आप पी आर टी और टी जी टी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो। चलिए वीडियो शुरू करें। सबसे पहले अगर हम D triple S B की दो हज़ार बाईस की वैकेंसी की बात करें तो जैसा कि हमें पता है कि दो हज़ार बाईस के शुरुआत में हमें टेंटेटिव कैलेंडर मिला था। इस हिसाब से जो पी आर टी परीक्षा है ये आपके सितंबर में होनी थी और जो टी जी टी परीक्षा है ये आपकी जुलाई अगस्त में होनी थी। तो देखिए, इस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे पी जी टी पोस्ट की जो परीक्षा है वो ही कंडक्ट नहीं हुई है। तो अभी इनकी जो परीक्षा है ये यहाँ पे थोड़ा सा दो तीन महीने और एक्सटेंड होगी, पर ये मान के चलिए कि इस मंथ के अंत तक, यानी कि सॉरी इस ईयर के अंत तक आपकी ये दोनों परीक्षा यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती है। परीक्षा ना सही पर आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन तो देखने को मिल ही जाएगा। अगर हम यहाँ पे पी आर टी परीक्षा की बात करें तो देखिए, पी आर टी में सबसे पहले तो ये मांगा गया है कि आपके ट्वेल्थ में कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और इससे पहले तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे डिप्लोमा, डी एल एड या फिर आपका बी एल एड मांगा जाता था, पर अभी कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम पहले ही यहाँ पे जो बी एड के कैंडिडेट हैं इनको भी यहाँ पे एलिजिबिलिटी मिल गई है। तो बी एड कैंडिडेट भी आपका पी आर टी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे देखें तो ctet की परीक्षा यहाँ पे आपकी क्वालिफाई होनी चाहिए और आपका ctet का पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए। इसके अलावा बहुत सारे कैंडिडेट को ये भी डाउट होता है कि यदि हम यहाँ पे बीएड में अपेयरिंग हैं, यानी कि फाइनल सेमेस्टर में हैं, जैसे हम ctet की परीक्षा दे सकते हैं तो क्या इन परीक्षाओं को दे सकते हैं? इन परीक्षाओं को आप दे तो सकते हो, बट लास्ट में जब डॉक्यूमेंटेशन होगा आपको यहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ये जो आपके कोर्सेज हैं, ये आपके कोर्सेज सबसे पहले तो यहाँ पे आपके कंप्लीट होने चाहिए और इसके बाद ही यहाँ पे आप एलिजिबल माने जाओगे। इसके अलावा अगर हम ctet परीक्षा की बात करें तो ctet परीक्षा को लेके भी यहाँ पे D triple S B में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन बना रहता है कि आपके जनरल कैंडिडेट को तो यहाँ पे नब्बे मार्क्स चाहिए। अब देखिए, ओ बी सी कैंडिडेट में यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है। ओ बी सी यहाँ पे जो D triple S B में मांगा जाता है वो दिल्ली के ओ बी सी को कंसिडर किया जाता है, सिर्फ और सिर्फ दिल्ली के ओ बी सी। अगर आपके पास सेंट्रल का ओ बी सी सर्टिफिकेट है या फिर आप किसी और स्टेट के ओ बी सी सर्टिफिकेट को कैरी करते हैं तो आप यहाँ पे जनरल कैंडिडेट में काउंट होंगे। इसके अलावा एस सी एस टी के लिए यहाँ पे ऐसे कोई यहाँ पे क्राइटेरिया नहीं है, यहाँ पे बयासी मांगा गया है। तो देखिए, ओ बी सी कैंडिडेट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दिल्ली के ही कंसिडर होते हैं। साथ ही साथ अगर हम एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज जो है जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे तीस साल, एस सी एस टी के लिए पाँच साल यहाँ पे रिलैक्सेशन फाइव ईयर प्लस कर दिया जाता है और यहाँ पे ओ बी सी कैंडिडेट के लिए इसमें तीन साल प्लस कर दिया जाता है, किसमें, तीस में।
अगर हम यहाँ पे टी जी टी पोस्ट की बात करें जिसमें सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है और कई बार हम अपने आप को यहाँ पे एक तरीके से एलिजिबल ही नहीं मानते, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो टी जी टी पोस्ट के लिए आपके पास आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ग्रेजुएशन किसी में भी हो सकता है, बी ए, बी कॉम, बी एस सी, जिस भी सब्जेक्ट के लिए आपको अप्लाई करना है। साथ ही साथ यहाँ पे पैंतालीस परसेंट मांगा गया है आपके ग्रेजुएशन में, सबसे पहली कंडीशन ये है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ctet का पेपर टू मांगा जाता है यहाँ पे आपका क्वालिफाई, और इसके लिए देखिए क्राइटेरिया वही है, जनरल के लिए आपका नाइन्टी और दिल्ली के ओ बी सी के लिए एटी टू और एस सी एस टी के लिए एटी टू। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें, देखिए यहाँ पे अलग अलग विषय के लिए अलग अलग यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे रिक्रूटमेंट रूल के हिसाब से बनाई गई है और आपको इस चीज़ को अच्छे से समझना है। अगर ये आपको समझ में आ गई तो आप यहाँ पे आराम से एलिजिबल माने जाओगे। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे टी जी टी नेचुरल साइंस के लिए यहाँ पे अगर मैं अप्लाई करना चाहूँ तो देखिए टी जी टी नेचुरल साइंस के लिए बोला गया है कि आपकी ग्रेजुएशन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बॉटनी या फिर जूलॉजी, इनमें से कोई एक सब्जेक्ट आपने दो साल तक पढ़ा होना चाहिए। इस चीज़ को आप समझिएगा, अगर आप रिक्रूटमेंट रूल को पढ़ें तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट किया गया है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है। यहाँ पे क्या है कि आपका नेचुरल साइंस के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी या फिर बायोलॉजी में से एक सब्जेक्ट, कोई एक सब्जेक्ट आपने दो साल तक पढ़ा होना चाहिए। यानी कि ऑनर्स किए हुए सारे कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होते हैं, चाहे वो केमिस्ट्री ऑनर्स के हो, चाहे वो फिजिक्स ऑनर्स के हो। जबकि अगर हम kvs के रिक्रूटमेंट रूल को देखें तो वहाँ पे आप एलिजिबल नहीं होंगे, क्योंकि वहाँ पे क्या बोला जाता है, वहाँ पे आपको केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी कंबाइन मांगा जाता है। यहाँ पे कोई एक सब्जेक्ट आपने दो साल तक पढ़ा होना चाहिए। इसके अलावा टी जी टी मैथ्स की बात करें तो मैथ्स ऑनर्स के जो स्टूडेंट है वहाँ पे यहाँ पे एलिजिबल माने जाएंगे। इसके अलावा टी जी टी नेचुरल साइंस की सॉरी सोशल साइंस की अगर हम बात करें, जो सामाजिक अध्ययन होता है, इसमें यहाँ पे जो सब्जेक्ट बोले गए हैं history, political science, economics, business study, sociology, geography या फिर साइकोलॉजी, इनमें से कोई एक विषय आपने दो साल तक पढ़ा होना चाहिए। तो वो सभी कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं, चाहे आप पॉलिटिकल साइंस से पढ़े हो, चाहे आप हिस्ट्री से, चाहे सोशलॉजी से, चाहे साइकोलॉजी आपने पढ़ी हो, चाहे इकोनॉमिक्स, चाहे बिजनेस स्टडी। इसके अलावा अगर हम लैंग्वेज की बात करें, जैसे इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, ये लैंग्वेज होते हैं, तो देखिए अगर आप लैंग्वेज के स्टूडेंट हो तो आपने सबसे पहले तो ग्रेजुएशन भी इन्हीं सब्जेक्ट से किया होना चाहिए और कम से कम दो साल आपका ग्रेजुएशन में ये लैंग्वेज होनी चाहिए। वैसे तो तीनों साल ये लैंग्वेज होती है अगर आप लैंग्वेज के स्टूडेंट हो, पर यहाँ पे दो दो साल का क्राइटेरिया मांगा गया है। तो देखिए इसमें आप कंफ्यूजन में मत रहिए, ये आपका कंफ्यूजन I hope यहाँ पे क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यहाँ पे मांगे ही नहीं जाते, यहाँ पे आपका इस तरीके से सब्जेक्ट मांगा जाता है। I hope ये वीडियो आप लोगों को क्लियर करती है कि आपका पी आर टी और टी जी टी पोस्ट के लिए किस तरीके की एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है और आप यहाँ पे एलिजिबल हो या नहीं हो।
आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.